Welcome to live steno classes. आपका डिक्टेशन प्रारंभ होगा पाँच सेकंड बाद। Yes, start. सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोशी वादी की तरफ अग्रसर है। स्टॉप। कोई रोक टोक सके कोमा कहाँ संभव है। स्टॉप। पैरे में बदलाव। इस हुजूम में आगे आगे चल रहे हैं कोमा सालिम अली स्टॉप अपने कंधों पर कोमा सैलानियों की तरह अपने अंतहीन सफ़र का बोझ उठाए। स्टॉप। लेकिन यह सफ़र पिछले तमाम सफ़रों से भिन्न है। स्टॉप। भीड़ भाड़ की ज़िंदगी और तनाव के माहौल से सालिम अली का यह आखिरी पलायन है। स्टॉप। अब तो वो उस वन पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रही हैं कोमा जो ज़िंदगी का आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जा बसा हो। स्टॉप। कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेंगे। स्टॉप। पैरे में परिवर्तन। मुझे नहीं लगता कोमा कोई इस सोए हुए पक्षी को जगाना चाहेगा। स्टॉप। वर्षों पूर्व कोमा खुद सालिम अली ने कहा था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं। स्टॉप। यह उनकी भूल है कोमा ठीक उसी तरह कोमा जैसे जंगलों और पहाड़ों कोमा झरनों और आबशारों को वो प्रकृति की नज़र से ही नहीं कोमा आदमी की नज़र से देखने को उत्सुक रहते हैं कोमा भला कोई आदमी अपने कानों से पक्षियों की आवाज़ का मधुर संगीत सुनकर अपने भीतर रोमांस का सोता फूटता महसूस कर सकता है। क्वेश्चन मार्क। एहसास की ऐसी ही एक उबड़ खाबड़ ज़मीन पर जन्मे मिथक का नाम है कोमा सालिम अली। स्टॉप। पैरे में परिवर्तन। पता नहीं कोमा इतिहास में कब कृष्ण ने वृंदावन में रामलीला रची थी और शोक गोपियों को अपनी शरारतों का निशाना बनाया था। स्टॉप। कब माखन भरे भांडे फोड़े थे और दूध थाली से अपने मुंह भरे थे। स्टॉप। कब वाटिका में कोमा छोटे छोटे किंतु घने पेड़ों की छाह में विश्राम किया करता था। स्टॉप। कब दिल की धड़कनों को एकदम से तेज करने वाले अंदाज में बस बंसी बजाई थी। स्टॉप। और कोमा पता नहीं कोमा कब वृंदावन की पूरी दुनिया संगीतमय हो गई थी। स्टॉप। पता नहीं कोमा यह सब कब हुआ था। स्टॉप। लेकिन कोई आज भी वृंदावन जाए तो नदी का सांवला पानी उसे पूरी घटनाक्रम की याद दिला देगा। स्टॉप। हर सुबह कोमा सूरज निकलने से पहले कोमा जब पतली गलियों से उत्साह भरी भीड़ नदी की ओर बढ़ती है कोमा तो लगता है जैसे उस भीड़ को चीरकर अचानक कोई सामने आएगा और बंसी की आवाज़ पर सब किसी के कदम थम जाएंगे। स्टॉप। हर शाम सूरज ढलने से पहले कोमा जब वाटिका का माली सैलानियों को हिदायत देगा तो लगता है जैसे बस कुछ ही क्षणों में वो कहीं से आ टपकेगा और संगीत का जादू वाटिका के भरे पूरे माहौल पर छा जाएगा। स्टॉप। वृंदावन कभी कृष्ण की बांसुरी के जादू से खाली हुआ है क्या? स्टॉप। पैरा। मिथकों की दुनिया में इस सवाल का जवाब तलाश करने से पहले एक नज़र कमज़ोर काया वाले उस व्यक्ति पर डाली जाए जिसे हम सालिम अली के नाम से जानते हैं। स्टॉप। उम्र को सती तक पहुंचने में थोड़े ही दिन तो बच रहे थे। स्टॉप। संभव है कोमा लंबी यात्राओं की थकान ने उनके शरीर को कमज़ोर कर दिया हो कोमा और कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी उनकी मौत का कारण बनी हो। स्टॉप। लेकिन अंतिम समय तक मौत उनकी आंखों से वह रोशनी छीनने में सफल नहीं हुई जो पक्षियों की तलाश और उनकी हिफाजत के प्रति समर्पित थी। स्टॉप। सालिम अली की आंखों का चढ़ी दूरबीन उनकी मौत के बाद ही तो उतरी थी। स्टॉप। पैरे में बदलाव। उन जैसा बर्ड वॉचर शायद ही कोई हुआ हो। स्टॉप। लेकिन एकांत क्षणों में सालिम अली बिना दूरबीन भी देखे गए हैं। स्टॉप। दूर क्षितिज तक फैली जमीन और झुके आसमान को छूने वाली उनकी नज़रों में कुछ कुछ वैसा ही जादू था कोमा जो प्रकृति को अपने घेरे में बांध लेता है। स्टॉप। सालिम अली उन लोगों में थे जो प्रकृति के प्रभाव में आने की बजाय प्रकृति को अपने प्रभाव में लाने के कायल होते हैं। स्टॉप। उनके लिए प्रकृति में हर तरफ एक हंसती खेलती रहस्यमय भरी दुनिया पसरी थी। स्टॉप। यह दुनिया उन्होंने बड़ी मेहनत से अपने लिए गढ़ी थी। स्टॉप। इसके गढ़ने में उनकी जीवन साथी तहमीना ने काफ़ी मदद पहुंचाई थी। स्टॉप। तहमीना स्कूल के दिनों में उनकी सहपाठी रही थी। पेरे में परिवर्तन। अपने लंबे रोमांचकारी जीवन में ढेर सारे अनुभवों के मालिक सालिम अली एक दिन केरल की साइलेंट वैली को रेगिस्तानी हवा के झोंके से बचाने का अनुरोध लेकर चौधरी चरण सिंह से मिले थे। स्टॉप। वे प्रधानमंत्री थे। स्टॉप। चौधरी साहब गांव की मिट्टी पर पड़ने वाली पानी की पहली बूंद का असर जानने वाले नेता थे। स्टॉप। पर्यावरण के संभावित खतरों का जो चित्र सालिम अली ने उनके सामने रखा कोमा उसने उनकी आंखें नम कर दी थी। स्टॉप। पेरे में परिवर्तन। आज सालिम अली नहीं है। स्टॉप। चौधरी साहब भी नहीं है। स्टॉप। कौन बचा है कोमा जो अब सौंधी माटी पर उगी फसलों के बीच एक नए भारत को नींव रखने का संकल्प लेगा। क्वेश्चन मार्क। कौन बचा है कोमा जो अब हिमालय और लद्दाख की बर्फीली जमीनों पर जीने वाले पक्षियों की वकालत करेगा। क्वेश्चन मार्क। पेरे में परिवर्तन। सालिम अली ने अपनी आत्मकथा का नाम रखा था fall of a sparrow. Stop. मुझे याद आ गया कोमा डी एच लॉरेंस की मौत के बाद लोगों ने उनकी पत्नी फ्रीडा लॉरेंस से अनुरोध किया कि वह अपने पति के बारे में कुछ लिखे। स्टॉप। फ्रीडा चाहती तो ढेर सारी बातें लॉरेंस के बारे में लिख सकती थी। स्टॉप। लेकिन उसने कहा, मेरे लिए लॉरेंस के बारे में कुछ लिखना असंभव सा है। स्टॉप। मुझे महसूस होता है कोमा मेरी छाती पर बैठने वाली गौरैया लॉरेंस के बारे में ढेर सारी बातें बताना जानती है। स्टॉप। मुझसे भी ज़्यादा जानती है। स्टॉप। वो सचमुच इतना खुला खुला और सादा दिल आदमी था। स्टॉप। मुमकिन है कोमा लॉरेंस मेरी रगों में कोमा मेरी हड्डियों में समाया हो। स्टॉप। लेकिन मेरे लिए कितना कठिन है कोमा उनके बारे में अपने अनुभवों को शब्दों का जामा पहनाना। स्टॉप। मुझे यकीन है कोमा मेरी छाती पर बैठी गौरैया उसके बारे में कोमा और हम दोनों ही के बारे में कोमा मुझसे ज़्यादा जानकारी रखती है। स्टॉप। पेरे में परिवर्तन। जटिल प्राणियों के लिए सालिम अली हमेशा एक पहेली बने रहेंगे। स्टॉप। बचपन के दिनों में कोमा उनकी एयरगन से घायल होकर गिरने वाली कोमा नीले कंठ की वह गौरैया सारी ज़िंदगी उन्हें खोज के नए नए रास्तों की तरफ़ ले जाती रही। स्टॉप। ज़िंदगी की ऊंचाइयों में उनका विश्वास एक क्षण के लिए भी डिगा नहीं। स्टॉप। वो लॉरेंस की तरह कोमा नैसर्गिक ज़िंदगी का प्रतिरूप बन गए थे। स्टॉप। पैरे में परिवर्तन। सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने की बजाय अथाह सागर बनकर उभरे थे। स्टॉप। जो लोग उनके भ्रमणशील स्वभाव और उनकी यायावरी से परिचित हैं कोमा उन्हें महसूस होता है कि वो आज भी पक्षियों के सुराग में ही निकले हैं कोमा और बस अभी गले में लंबी दूरबीन लटकाए अपने खोजपूर्ण नतीजों के साथ लौट आएँगे। स्टॉप। जब तक वो नहीं लौटते कोमा क्या उन्हें गया हुआ मान लिया जाए। स्टॉप। मेरी आँखें नम है कोमा सालिम अली कोमा तुम लौटोगे ना पूर्ण विराम। धन्यवाद।